हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज के न्यूज़ अपडेट में। न्यूज़ अपडेट स्टार्ट करने से पहले एक बार डिस्क्लेमर, हम आपको कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे हैं। क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट आपको अपनी एनालिसिस के बाद ही करनी है, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस आपका अपना होगा और ये मार्केट काफ़ी रिस्की है, तो इसको अच्छे से समझिए, उसके बाद ही अपनी जो मनी है वो इसमें इन्वेस्ट करिए। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने न्यूज़ अपडेट की तरफ। तो न्यूज़ अपडेट में सबसे पहले जो न्यूज़ हम कवर कर रहे हैं वो है यूएस के टेक्सास स्टेट से। तो कहा यह जा रहा है कि टेक्सास स्टेट जो है वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशन को ही अमेंड करने जा रही है बिटकॉइन या क्रिप्टो को लीगलाइज करने के लिए। तो अभी के लिए उन्होंने दो नए लॉ जो हैं वो रूल आउट कर, रूल इन कर दिए हैं, उनको ऐड कर दिया है। तो अब वहाँ पर अगर हम बात करें टेक्सास स्टेट की सिर्फ, तो टेक्सास स्टेट में ये जो दो नए लॉ आए हैं H B four four seven four और H B one five seven six, तो इन दोनों बिल्स में यहाँ पर उन्होंने अलाउ कर दिया है कि आप वर्चुअल करेंसी को कैसे कंट्रोल करते हो, कैसे उसको परचेज करते हो या कैसे उसको एक सिक्योरिटी इंटरेस्ट की तरह यूज करते हो, मतलब कि आप कैसे उसमें अपना बिजनेस करते हो। ये सारी चीज़ों का उन्होंने रूल बना दिया है, एक लॉ बना दिया और इस लॉ के अकॉर्डिंगली ही आपको जो है वो काम करना है। तो एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि लीगलाइज कर दिया क्रिप्टो में काम करना। तो ये एक काफ़ी बड़ा रूल था। और इसी के साथ साथ उन्होंने जो दूसरा जो उनका रूल था वन फाइव सेवन सिक्स, तो उसमें उन्होंने एक ग्रुप बना दिया है, ब्लॉकचेन वर्किंग ग्रुप, जो कि इन सारी चीज़ों को देखेगा। तो अब टेक्सास चाहता है कि वो आगे चलकर इस चीज़ का बेनिफिट जो है वो जल्दी से जल्दी उठा सके और उनका जो प्लान है वो ये भी है कि वो अपने कॉन्स्टिट्यूशंस में ही अमेंडमेंट कर दें और उसी के साथ ही जो उनका जो टैक्स एक तरीके से जो प्रॉपर्टी टैक्स लेने का तरीका है उसको भी अमेंड कर दें। तो उसमें वो क्रिप्टो को भी ऐड कर दें सो that कि क्रिप्टो और जो गोल्ड उन दोनों का जो एक तरीके से लेवल है वो सेम आ जाए कि आप अपना टैक्स जो है वो गोल्ड में भी दे सकते हैं और क्रिप्टो में भी दे सकते हैं। अब चलते हैं अपनी अगली न्यूज़ की तरफ। तो अगली न्यूज़ में यहाँ पर कहा यह जा रहा है कि बिटकॉइन के जो एक्सचेंज में रिजर्व्स हैं, जितनी भी एक्सचेंजेस हैं उनके पास जितने भी बिटकॉइन हैं एट प्रेजेंट वो अपने रिकॉर्ड लो पे जा रहे हैं। तो यहाँ पर एक बेयरिश जो मोड है वो देखने को मिल रहा है। हो सकता है कि बिटकॉइन जो है वो तैंतालीस हजार का जो आंकड़ा है उस तक पहुंच जाए। तो ये आ, काफ़ी अगर मैं बात करूं तो बात जो है ये नेगेटिव न्यूज़ है, लेकिन उसी न्यूज़ में यहाँ पर साथ में ये भी लिखा है कि ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हो। हो सकता है कि बिटकॉइन जो छियालीस हज़ार यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया है, जो रेजिस्टेंस है एट प्रेजेंट तो हो सकता है उसको भी कवर अप करके उससे ऊपर सैंतालीस का जो आंकड़ा है वो भी कर ले। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस छियालीस हज़ार सात सौ पे है। तो छियालीस हज़ार सात सौ का आंकड़ा भी वो क्रॉस करके ऊपर भी जा सकता है। तो एट प्रेजेंट अगर ये बिटकॉइन के जो रिजर्व्स हैं एक्सचेंजेस के ऊपर अपने लो पर ही रहते हैं तो आने वाले टाइम पर हमें डंप जो है वो देखने को मिल सकता है 43 की वैल्यू तक का। अगली न्यूज़ की बात करें तो ARGO ब्लॉकचेन जो है उनको 25 मिलियन डॉलर का जो एक लोन मिला है गैलेक्सी डिजिटल से। तो इससे पहले भी वो गैलेक्सी डिजिटल से 20 मिलियन डॉलर का लोन जो है वो ले चुके हैं अपने माइनिंग के जो सेटअप है उसको बढ़ाने के लिए। तो अभी भी उन्होंने और 25 मिलियन डॉलर का एक तरीके से लोन लिया है सो that कि वो टेक्सास स्टेट जिसकी हमने अभी बात करी है कि वो क्रिप्टो फ्रेंडली हो रही है, तो वहाँ पर उन्होंने अपनी जो लैंड है वो खरीदी है माइनिंग के लिए। तो वो चाहते हैं कि इस पैसे के साथ वो अपना सेटअप बढ़िया तरीके से करें टेक्सास की स्टेट में। तो इसलिए उन्होंने यहाँ पर अपना जो इतना बड़ा लोन है वो उठाया है गैलेक्सी डिजिटल से। अगर बात करें उनके बिटकॉइन होल्डिंग्स की, तो करंट मार्केट प्राइस की अगर बात की जाए और बिटकॉइन होल्डिंग जो उनके पास है उसकी बात करी जाए तो उनके पास करीब करीब इकहत्तर मिलियन डॉलर जो हैं वो बिटकॉइन में ही पड़े हुए हैं। अगली बात करें तो इंडिया में एक ब्लॉकचेन बेस्ड प्लेटफॉर्म लॉन्च होने वाला है। तो अब हम बात कर रहे हैं इंडिया की लगातार काफ़ी दिनों से। तो इंडिया में ब्लॉकचेन की जो टेक्नोलॉजी है उसको अब काफ़ी ज़्यादा यूज़ में, या ये कहें कि उसके काफ़ी सारे यूज़ केसेस जो हैं वो इंडिया में देखने को मिल रहे हैं। अब ये जो नई आई है प्लेटफॉर्म, तो इसमें वो क्या कह रहे हैं कि भाई जितने भी हॉलीडे प्रॉपर्टीज़ हैं इंडिया में या इंडियन कंपनीज की बाहर फॉरेन कंट्रीज में, आप उन सभी में ब्लॉकचेन के थ्रू अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उस उनके इन्वेस्टमेंट जो उनका ये जो ब्लॉकचेन बेस्ड उनका इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म है उसमें आप एक फ्रैक्शनल अमाउंट भी खरीद सकते हैं उस प्रॉपर्टी की, और आप उस प्रॉपर्टी के को ओनर बन सकते हैं इस ब्लॉकचेन की टेक्नोलॉजी के साथ। तो अब सपोजिटली अगर कोई जो हॉलीडे प्रॉपर्टी है उसकी मार्केट वैल्यू की अगर बात की जाए वो करोड़ों में है, तो आप उसमें लाखों इन्वेस्ट करके अपनी उस लाखों की प्रॉपर्टी के को ओनर, उस उस बड़ी प्रॉपर्टी के एक छोटे को ओनर बन सकते हो। तो ये एक, मैं ये कह रहा हूँ कि एक ऐसी एप्लीकेशन है या एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे कि एक ही प्रॉपर्टी के मल्टीपल ओनर बन सकते हैं, और ये सारा रिकॉर्ड ब्लॉकचेन के ऊपर रहेगा, तो इसको कोई भी हटा नहीं पाएगा। और अगर ऐसा प्लेटफॉर्म इंडिया में आ रहा है तो हो सकता है आने वाले टाइम पर बाकी कंट्रीज़ में भी ये प्लेटफॉर्म काफ़ी हाइप में जाए और ये जो टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जा रहा है ब्लॉकचेन की को, इसको यूज़ करके आगे और भी नए प्लेटफॉर्म्स बने और इंडियन गवर्नमेंट को भी पता चले कि भाई कितना ज़रूरी है ब्लॉकचेन का टेक्नोलॉजी का नेटवर्क, और वो इसको अलाउ करें, कैसे भी लीगलाइज करें, जो भी तरीका उनको बेटर लगता है उससे करें, टैक्स लगा के करते हैं तो उससे करें या विदाउट टैक्स करते हैं या जैसे भी उनको करना है, बट एक बार उसको लीगलाइज करें, रेगुलेट करें, सो that कि जो इंडियन कंज्यूमर्स हैं, जो इंडियन यूजर्स हैं, वो एक, एक तरीके से ये कहें कि भाई वो सेफ महसूस करें कि भाई हम ट्रेडिंग कर सकते हैं और अच्छे से कर सकते हैं। अगली न्यूज़ की बात करें तो सीबीडीसीज का यहाँ पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट जो हो सकता है उसके बारे में बात करी है वॉल स्ट्रीट जर्नल ने। तो डब्ल्यूएसजे का कहना यह है कि अगर सीबीडीसीज आती हैं कंट्रीज में तो इससे होगा ये कि जब भी कोई रिसेशन पीरियड आता है तो सेंट्रल बैंक जितने भी हैं उनके पास ये ऑप्शन रहेगी कि वो इंटरेस्ट रेट को नेगेटिव भी कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि आपको पैसे भी मिलेंगे और पैसे मिलने के साथ-साथ आपको यहाँ पर इंटरेस्ट जो देना है वो देने की बजाय लेना भी हो सकता है। तो अब बैंक यहाँ पर इसको किस लेवल तक लेके जा सकते हैं, कितना नेगेटिव लेके जा सकते हैं, ये तो इनके अकॉर्डिंगली एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी। कोई भी सेंट्रल बैंक इस चीज़ के लिए राज़ी नहीं होगा, कोई भी गवर्नमेंट इस चीज़ के लिए राज़ी नहीं होगी, लेकिन एक ऑप्शन जो है वो बैंकों के पास खुली रहेगी कि वो नेगेटिव भी कर सकते हैं इंटरेस्ट रेट को। अगली बात करी जाए तो स्विस, यहाँ पर स्विस बैंक की अगर हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, खास करके इंडिया में, क्योंकि बहुत सारी ब्लैक मनी वहाँ पे पड़ी हुई है। अब यहाँ पर स्विस जो गवर्नमेंट है उन्होंने एक स्टॉक एक्सचेंज को रेगुलेटरी नोट भी दे दिया, उन्होंने उसको अलाउ कर दिया कि भाई आप डिजिटल एसेट एक्सचेंज भी खोल सकते हो, आप ट्रेडिशनल स्टॉक एक्सचेंज भी खोल सकते हो। तो अब ये जो एक्सचेंज है उन्होंने अपने आप का जो नाम रखा है वो सिक्स रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं इतना बड़ा उनका जो होर्डिंग है यहाँ पर। तो इसको अब उन्होंने अलाउ कर दिया है कि आप डिजिटल एसेट एक्सचेंज भी खोल सकते हैं, आप नॉर्मल ट्रेडिशनल एक्सचेंज भी खोल सकते हैं। तो उनको दोनों का ही लाइसेंस जो है वो मिल गया है। अब कहा यह जा रहा है कि इसके लॉन्च के बाद काफ़ी सारे जो बड़े बैंक्स हैं या इशूअर्स हैं या इंश्योरेंस फर्म्स हैं या इंस्टीट्यूशनल जो इन्वेस्टर्स हैं वो सारे के सारे इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो अगर ऐसा होता है तो क्रिप्टो में नया पैसा आएगा, नया पैसा आएगा तो मार्केट में बूम देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर आप कहोगे कि भाई पहली न्यूज़ कवर करी है जिसमें तैंतालीस हज़ार की बात हो रही है, यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़, तो भाई हमारा काम है आपको न्यूज़ दिखाना।
अब ये मार्केट किस तरफ जाती है वो हमें भी नहीं पता है, एनालाइज करना पड़ेगा और उसके लिए टाइम लगता है। तो हम अभी के लिए आपसे न्यूज़ जो है वो शेयर कर रहे हैं। तो अगली न्यूज़ यहाँ पर एल्गोरैंड के लिए, तो एल्गो ने जो है वो लॉन्च किया है 300 मिलियन डॉलर का अपना इनोवेशन फंड। तो अब वो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रोजेक्ट है वो उनके प्लेटफॉर्म के ऊपर बने। तो ये हम आपको पहले भी बता चुके हैं, सोलाना भी यही काम कर रहा है। अब यहाँ पर एल्गोरैंड जो है वो भी इसी प्लेटफॉर्म को यूज़ करते अपना जो काम है वो बनाना चाहता है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट मेरे पास आएंगे, मेरा नेटवर्क स्ट्रांग होगा, मेरी टेक्नोलॉजी स्ट्रांग होगी। तो उसके लिए उन्होंने यहाँ पर ये 300 मिलियन डॉलर का फंड जो है वो निकाला है। अब उस 300 मिलियन फंड में से वो कह रहे हैं कि भाई 5 मिलियन डॉलर जो हैं वो हम लगाएंगे कि भाई ब्रिज बनाया जाए एल्गोरैंड और इथीरियम और बाकी के जितने प्रोजेक्ट्स हैं उनके साथ। तो ये ब्रिज हमने आपको पहले भी बताया कि हर एप्लीकेशन जो है वो ब्रिज बनाने में लगी हुई है, सो that कि जब इथीरियम का 2.0 आ जाए तो वो इजीली इंटीग्रेट कर पाए सारे के सारे प्रोजेक्ट्स के साथ। तो एक तो उन्होंने यहाँ पर पैसा खर्चा है, दूसरा वो चाहते हैं कि जो ओरेकल नेटवर्क है जो कि एक तरीके से रियल वर्ल्ड इंफॉर्मेशन जो प्रोवाइडर हैं प्रोजेक्ट्स उनके साथ भी इंटीग्रेशन किया जाए। तो उसके लिए भी उन्होंने अलग से एक 5 मिलियन डॉलर का फंड निकाला और उसके बाद वो आगे चलकर इस फंड को धीरे-धीरे यूज करेंगे सो that कि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रोजेक्ट्स हैं वो उनके नेटवर्क के ऊपर बन सकें। अगली बात करें हम न्यूज़ की तो प्रीसर्च, फ्रंटियर और एल्गोरैंड ये तीनों ही डबल डिजिट गेन कर रहे हैं। अब हमने आपसे ऑलरेडी कवर कर दिया एल्गोरैंड का कि वो भाई 300 मिलियन डॉलर लगा रहा है और इससे पहले ही वो गेन भी कर चुका है। अब इस गेनिंग में किस क्या रीज़न था वो भी हम आपको न्यूज़ बताएंगे। यहाँ पर प्रीसर्च हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं पहले भी कि वो अब डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र बन चुका है यूरोप के मोबाइल फ़ोन्स का, एंड्रॉयड के मोबाइल फ़ोन्स का, तो इसलिए उसकी काफ़ी हाइप थी। हमने आपसे ये न्यूज़ कवर करी थी, हो सकता है आपने तब प्रीसर्च को बाय किया हो और काफ़ी गेन तब भी आपको मिला होगा, और अभी अगर आपने होल्ड करके रखा होगा तो आपको एक बार फिर से गेन जो है वो मिला होगा। अब बात करें हम फ्रंटियर की, तो फ्रंटियर का भी जो एक इवेंट है वो आने वाला है 15 सितंबर को। तो 15 सितंबर को फ्रंटियर अपनी मोबाइल ऐप लॉन्च करने वाली है। तो इस वजह से फ्रंटियर, फ्रंट का जो कॉइन है उनका फ्रंटियर का, उस भी, उसकी भी काफ़ी हाइप बनी है, उसने भी काफ़ी बढ़िया गेन जो है वो किया है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर 51% का गेन उसको देखने को मिला है। अगली बात करें हम प्रीसर्च और फ्रंटियर के बाद वो आता है एल्गोरैंड। तो एल्गोरैंड के बारे में हम आपको एक चीज़ ऑलरेडी बता चुके हैं कि वो 300 मिलियन डॉलर का फंड लेकर आ रहा है और उसी के साथ साथ उनका एक अक्टूबर फर्स्ट को इवेंट आने वाला है जिसमें वो डिसेंट्रलाइज गवर्नेंस मॉडल लेके आने वाले हैं। तो इस वजह से भी एल्गोरैंड का भी काफ़ी देर तक जो पॉजिटिव हाइप है उसकी वो बनी रहेगी। अगली न्यूज़ की बात करें तो कार्डानो का जो हार्ड फोर्क है वो अब एक तरीके से आने वाला है आज 12 सितंबर को। तो वो यूएस टाइम के अकॉर्डिंगली आएगा, हमारी न्यूज़ उससे पहले आ गई है। तो अब आपको जो है कार्डानो के ऊपर पूरा एक जो अपनी आँख है वो रखनी है, क्योंकि इस इवेंट के बाद हो सकता है वो गिर भी जाए और बढ़ भी जाए। तो जैसी भी सिचुएशन आती है आपको उसके अकॉर्डिंगली एक्ट करना है। अगर नीचे की तरफ जाता है तो आपको अपना सेल आउट का जो ऑर्डर है वो लगाना है, सो that कि आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकें और फिर डिप में बाय कर सकें। लेकिन अगर ऊपर जाता है तो वेल एंड गुड है आपके लिए, आप उसको होल्ड करके रख सकते हो। अगली न्यूज़ यहाँ पर सेशल कंट्री से है, तो वो भी अब प्रॉज एंड कॉन्स को लिस्ट डाउन कर रहे हैं कि भाई अगर लाइसेंसिंग कर देते हैं क्रिप्टो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स की तो उससे नुकसान होगा या फ़ायदा, उसको एक तरीके से वो अभी अपना जो स्टडी है उसको कर रहे हैं और उसके बाद अपना डिसीजन जो है वो लेने वाले होंगे। अब अगली न्यूज़ यहाँ पर Binance पे और गो क्रिप्टो, इन दोनों के बीच में इंटीग्रेशन हो गई है। गो क्रिप्टो ने Binance पे को यूज़ कर लिया अपनी एप्लीकेशन में। अब उनके यूज़र्स के पास काफ़ी सारी ऑप्शंस आ जाएंगी क्रिप्टो की पेमेंट करने के लिए, तो ये एक काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है Binance के लिए। अगली न्यूज़ यहाँ पर जो कंपनी है सोरारे, वो अब एनएफटी लॉन्च करेंगे प्लेयर्स की, जितने भी लाल स्पेनिश ला लीगा के जो जो लीग है उसके जितने भी प्लेयर्स हैं उन सभी की, यहाँ पर मेरे ख्याल से वहाँ पर मेसी भी हैं और रोनाल्डो भी हैं, तो इन सभी की यहाँ पर एनएफटीज लॉन्च होने वाली हैं। और यहाँ पर अगर बात करें सोरारे का, सोरारे की कंपनी का, तो उनका कहना है कि वो चाहते हैं कि आने वाले टाइम पर 2022 के लास्ट तक वो सारे के सारे जितने भी लीग्स हैं यहाँ पर फुटबॉल के या सॉकर के, तो उनको वो अपने एनएफटी प्लेटफॉर्म पर ले आए। तो इससे आप देख सकते हैं कि एनएफटी जो है वो अभी काफ़ी ज़्यादा बूम कर रहा है। अगली न्यूज़ यहाँ पर Polygon की, Polygon ने इंटीग्रेट किया है मीना प्रोटोकॉल के साथ। तो Polygon और मीना प्रोटोकॉल का अगर यहाँ पर ये इंटीग्रेशन हो रहा है तो इससे होगा क्या कि एक प्राइवेसी जो है वो आ जाएगी Polygon के नेटवर्क के ऊपर। तो यहाँ पर इससे काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है Polygon को। तो इस न्यूज़ के चलते Polygon मैटिक को और मीना दोनों को ही हाइप मिलेगी और दोनों ही बढ़िया गेन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की न्यूज़ अपडेट आपके लिए। आपको न्यूज़ अपडेट कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और उसी के साथ साथ हमें थम्स अप का आइकन प्रेस कर कर भी मोटिवेट करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें अगर नहीं किया है, और बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको न्यूज़ अपडेट के नोटिफिकेशन टाइमली मिलते रहें। मिलेंगे अब आपसे अगले अपडेट में, तब तक के लिए thank you very much.